नमस्कार आप देख रहे हैं टेक्निकल ग्रिवा मैं हूं ग्रिवा और स्वागत है आपका हमारे चैनल पे यूट्यूब में एक बहुत ही बड़ा अपडेट आ गया है अभी तक आपको चैनल मोनेटाइज करने के लिए क्या करना पड़ता था जैसी बात है अभी तक 1000 सब्स सब्सक्राइबर्स और 4000 घंटे में हमारे चैनल मोनेटाइज हो जाता था पर अब ऐसा बिलकुल भी नहीं होगा 1000 सब्सक्राइबर्स और 4000 घंटे से ही काम नहीं चलेगा तो फिर अब क्या करना होगा सब जानेंगे लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को भी तक सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और सेयर कर दीजिए चैनल मोनेटाइजिसन के लिए आप 1000 सब्सक्राइबर्स और 4000 घंटे कंप्लीट करते थी क्योंकि उसमें यहीं था कि जब आपका चैनल मोनेटाइज होने क त्यार होगा तो उसके पास 1000 सब्सक्राइबर्स और 4000 घंटे वाच्राइब होना ही चाहिए पर अब ऐसा बिल्कुल भी नहीं है अब 1000 सब्सक्राइबर्स और 4000 घंटे तो चाहिए ही चाहिए उसके साथ आपको दो और सरते भी कंप्लीट करनी होगी तीसरा है टोस्टे बेर बेरिफिकेशन भी ओन करना होगा बीना टोस्टेप बेरिफिकेशन ओन किये आपका चानल मोनिटाइज नहीं होगा ध्यान रहे 31 अक्टूबर तक आपको टोस्टेप बेरिफिकेशन ओन कर देना है अगर आप 31 अक्टूबर तक टोस्टेप बेरिफिकेशन ओन नहीं करते हैं Zero Active Community Guidelines Strike जी हाँ, जब आपका चैनल Monetization के लिए तयार हो जाएगा आप verification भी on कर लेंगे 1000 subscribers भी complete हो जाएगे 4-4 घंटा भी पूरा हो जाएगा तब आपके चैनल पे उस समय एक भी strike नहीं होनी चाहिए अगर आपके चैनल पे यह सब complete होनी के बावजूद एक भी strike उस समय रही तो आपका चैनल monetize नहीं होगा यह देखनी के लिए सबसे पहले आपको YouTube Studio उपन करना होगा वहाँ पे जब आप monetization पर क्लिक करेंगे तो यह चारो options आपको दिख जाएंगे पहले इसमें बस दो ही सरते होती थी 1000 subscribers और 4000 घंटे watch time पर अब इसे बढ़ा कर 4 कर दिया गया है 1000 subscribers 4000 घंटे watch time तो इस्टे verification और zero active community guidelines strike अब आपको यह 4 सरते complete करनी होगी तब जाके आपका channel monetize हो पाएगा आसा है कि वीडियो आपको पसंद आई होगी मिलते हैं अगले वीडियो में किसी नए टापक के साथ तब तक के लिए नमस्कार